ये साधारन समस्या नहीं है, लोग इसे समभल नहीं पाते और अपने जीवन भर पीड़ा सहते हैं। आप जिस भी ओम्रके हैं और आप अब तक नहीं जानते कि अपने विचार और भावनाओं को कैसे इस्तमाल करें। अगर आप हर चीज़ को वैसे ही देखें जैसी वो हैं, तो हर चीज़ का बहुत महत्व है, जीवन एक दौड नहीं है, अगर जीवन एक दौड है, तो आपको अंतिम बिंदू पर जल्दी पहुँचना चाहिए। मेरा आत्म सम्मान कम है। आपके विचार से मैं अपना आत्म सम्मान कैसे बढ़ा सकती हूँ, और खुद से नफरत करना कैसे कम कर सकती हूँ। वेल ये आत्म सम्मान, ये आत्म विश्वास दुर भागे से ये चीजें दुनिया में बहुत ज़्यादा बीची गई हैं आपको सम्मान क्यों चाहिए? आपके लिए सम्मान क्यों जरूरी है? सम्मान इसलिए क्योंकि आप हर समय किसी दूसरे से थोड़ा उपर होना चाहते हैं दुर भागे से हमारी शिक्षा प्रणाली ऐसी बनाई गई थी, किंड़ गाटन से ही पहला कौन है, दूसरा कौन है, तीसरा कौन है? आप पहले होना चाहते हैं, तो आपकी खुशी इस से आती है, जब सभी आप से खराब कर रहे हूँ ये कैसा जीवन है? क्यों? हम अपने जीवन को ऐसा क्यों बना रहे हैं, कि अगर हर कोई खराब कर रहा हो, तो हम अच्छा महसूस करते हैं? मेरे विचार से ये बीमारी है, अलो? आपको क्या लगता है कि ये खुशी है या बीमारी? आप मुझे बताइए, अगर आप सभी बुरा कर रहे हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है क्योंकि मैं आप नमबर एक पर हूँ, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, दुरभागे से छोटी उम्र से ही बच्चों के दिमाग में ये थोपा जा रहा है कि उन्हें सबसे उपर होना है, ये ऐसा है, मैं चाहता हूँ कि आप कल्पना करें कि अगर ऐसा दूसरे जीवों के साथ होता है, मान लीजे कि ऐसा पौधों, पेडों और जानवरों के साथ होता है, अगर चीन्टी हाथी जैसा बनना चाहे, तो वो भयानक चीन्टी हाथी बन जाएगी, है न? मान लीज़े आम का पेड नारियल के पेड जैसा बनना चाहे तो वो एक भैना काम का पेड होगा क्योंकि ऐसी एक शाखा से कोई आम नहीं निकलेगा आम का पेड ऐसा होता है नारियल का पेड वैसा होता है उन्हें वैसा ही होना चाहिए इसकी वज़ा ये है कि कई तरह से लोगों ने आपके दिमाग में ये बात डाल दी है क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या उंचा है, क्या नीचा है, क्या उपर है और क्या नीचे है इस वज़े से आपने जीवन के हर पहलू पर इस माहिने में कभी ध्यान नहीं दिया शायद हुमानिटीज वाले लोग और वकील आप क्या हैं? अकाउंट्स वाले लोग आपने कभी इन बातों पर ध्यान नहीं दिया मैंने सभी प्रकार के जीवों, चींटियों, टिड़ों और कीड़ों और हर चीज पर ध्यान देने में बहुत समय बिताया है अगर आप ध्यान दें, मान लीजे एक चींटी है या चलिए चींटी से थोड़ा बड़ा जीव चुनते हैं, जैसे कि एक टिड़ा उसे देखना आसान है गौर से देखें, तो जिसने भी इस टिड़े को बनाया है, उसने एक टिड़े पर उतना ही ध्यान दिया है जितना उसने इस इंसान पर दिया है कृप्या ध्यान दे कर देखें, जब सृष्टी के सरोत ने चींटी और आप पर एक बराबर ध्यान दिया है तो आप ये सोचने वाले कौन हैं कि चींटी तो छीजीव है और आप सूपर इनसान है आप ये फैसला क्यूं कर रहे हैं? स्रिश्टी ने ये फैसला नहीं किया है शायद आप सोचें कि आप स्रेश्ट हैं बस इसलिए क्यूंकि आप धर्ती पर अकड़ कर घूम रहे हैं पर ये सच नहीं है सच्चाई वाकई ये है देखिए अगर इस धर्ती के सभी रिंगने वाले कीट अभी वो सब मर जाएं सारे कीट तो लगभग 12 से 18 महिनों में धर्ती पर सारा जीवन समाप्त हो जाएगा आप मैं और सब कुछ मान लिजए आज सभी छोटे कीडे मर जाए तो ढ़ाई से 4 साल में सारा जीवन समाप्त हो जाएगा लेकिन अगर सभी इनसान मर जाए तो धर्ती फूलने फलने लगेगी हाँ, हम अच्छी खाद हैं अगर मनुष्य कहीं दूर चले जाते हैं तो इस बिल्डिंग के बीच से ही पेड उगाएंगे है ना? आया ना? सब कुछ फलेगा फूलेगा तो आप से कौन कह रहा है कि आप सब से महत्वपूर्ण जीवन है? ये सोच कि ब्रह्मांड मानव के इंद्रित है ये एक बेवकूफ की सोच है इस ब्रह्मांड में ये सौर मंडल खुद एक छोटा सा कण है कल सुभा अगर पूरा सौर मंडल भाब बन जाए तो किसी को भनक भी नहीं लगी कि ये इतना छोटा है उस छोटे से कण में प्रित्वी एक सूक्षम कण है उस सूक्षम कण में बेंगलोरू एक सूपर माइक्रो कण है जिसमें आप एक विशाल आत्मसम्मान वाले बड़े इंसान है ये कोई साधारन समस्या नहीं है लोग इससे समभल नहीं पाते और अपने जीवन भर पीड़ा सहते हैं असल में बात बस ये है आप खुद को ऐसा बना चुके हैं कि आपने खुद को ऐसा बना लिया है कि आप अपने विचारों और भावनाओं को समभल नहीं सकते यहीं बात है आप पचास साथ की उम्र के लोगों से मिली वे अब तक नहीं जान पाएं हैं कि अपने विचारों और भावनाओं को कैसे समभलें ये बुनियादी चीज़े हैं, आप कब सीखेंगे कि अपने विचारों और भावनाओं को कैसे इस्तमाल करें? मान लीजे कि आपकी उम्र 20 साल है, और आप अपनी उंगलियों का इस्तमाल करना नहीं जानते, तो लोग कहेंगे आप विकलांग हैं, है न? आप जिस भी उम्र के हैं और आप अब तक नहीं जानते कि अपने विचारों और भावनाओं को कैसे इस्तमाल करें, तो क्या आप भी विकलांग हैं? अलो? क्या आप हैं या आप नहीं हैं? आप हैं, आप खुद को अपंग बना रहे हैं. ऐसा सिर्फ इसलिए हुआ है, क्यूंकि आपने अस्तित्व का अस्वा भाविक विभाजन कर दिया हैं. ये विभाजन कहीं और नहीं हैं, सिवाए आपके मन के. हां, ये मानव मन के अलावा और कहीं मौजूद नहीं है. क्यूंकि आप एक छोटी लड़की हैं, तो क्या मैं आपको छोटी लड़की कह सकता हूँ? लड़कों मैं आपसे कह रहा हूँ, वो छोटी लड़की नहीं है. मेरे लिए वो एक छोटी लड़की है. जब मेरी बेटी बड़ी हो रही थी, तो वो मेरे साथ हर जगा घूमते हुए बड़ी हुई साड़े तीन महीने की उम्र से वो मेरे साथ अकेली यातरा करती थी मैं उसके साथ पूरे भारत में गाड़ी चलाता था, उसे कार की सीट पर बांध कर तो वो इस तरह बड़ी हुई, हर दिन हम किसी अलग परिवार के साथ होते थे लोग अध्भुत थे, पर बड़ी उम्र के लोगों की एक समस्या है जिस पल वे बच्चों को देखते हैं, तो वो उन्हें कुछ ऐसा सिखाना चाहते हैं, जिसने उनके जीवन में काम नहीं किया आपको देखना चाहिए, ये ललक कितनी विवश्टा पूर्ण है जैसे ही वे बच्चों को देखते हैं, वे सिखाना लगते हैं उन्हें सिखाना ही होता है तो मैंने एक नियम बनाया देखिए आप जितना चाहे उसके साथ खेल सकते हैं आप उससे बात कर सकते हैं पर कोई भी उसे कुछ नहीं सिखाएगा पर सद्गुरू वो कुछ नहीं सीखेगी ABC कम से कम एक दो तीन मैंने कहा कोई एक दो तीन नहीं फिर वे बोले वो अपनी उंगलियां भी नहीं गिन पाएगी मुझे फर्क नहीं पड़ता अगर उसे अपनी उंगलियों को गिनना नहीं आता पर उनका इस्तमाल करना आता है तो मुझे परवा नहीं है अगर वो सोचे कि उसके हाथ में एक लाग उंगलियां है तो इसमें मेरी क्या समस्या है लेकिन वो एक दो तीन, ABC, Mary Haddle, Little Lamb सिखाना चाहते है मैंने का मुझे परवा नहीं है कि मेरी के पास मेमना था या नहीं पर आप उसे कुछ मत सिखाईए तो उसे किसी ने कुछ नहीं सिखाया वो बस सुनती थी सभी का बरताव क्योंकि अगर आपके पास सिखाने के लिए कुछ नहीं है तो आपको आपको दूसरे इंसान को अपने बराबर मानना होगा तो वो बड़ी होती रही जब तक वो ढ़ाए तीन साल की हुई तब तक उसे लगभख साथ सो आठ सो नाम याद हो गए सभी बड़ी उम्र के लोग वो सोचती थी कि वो सभी उसके दोस्त हैं क्योंकि सभी उसे बड़ा मान कर ही बातें करते थे मैंने उसे स्कूल नहीं भेजा होता लेकिन मेरी दिंचर्या बिलकुल करबड हो गई थी तो मुझे उसे किसी एक स्कूल में भेजना पड़ा तो जब वो 12-13 साल की थी एक दिन वो घर वापस आई और वो स्कूल में हुई किसी बात से परिशान थी तो वो मेरे पास आकर बोली आप हर किसी को बहुत कुछ सिखा रहे हैं पर आप मुझे कुछ नहीं सिखाते हैं मैंने कहा देखो मैं बिना मांगे कुछ नहीं सिखाता अब तुम आई हो तो बैठो तुमको बस ये जानना है कभी किसी को उंचा मत जानो उसने मुझे ऐसे देखा आपको भी नहीं मैंने का खास कर मुझे क्योंकि जब तुम मुझे उंचा मानोगी तो तुम इस से पूरी तरह चूक जाओगी अगर तुम मुझे वैसा ही देखो जैसा मैं हूँ तो ये कीमती चीज़ है अगर तुम मुझे उंचा मानोगी और कभी किसी को नीचा मत मानो, बस इतना ही. कभी किसी चीज को न तो उंचा मानो और ना ही नीचा मानो. अगर आप हर चीज को वैसे ही देखते हैं, जैसी वो है, तो हर चीज का बहुत मुल्य है, हर किसी के जीवन का एक स्थान और मुल्य होता है, है न? हर प्राणी का मूल्य है चूंकि हमें इसका एसास नहीं हुआ तो हमने दुनिया में कितनी चीजे नश्ट कर दी है सिर्फ इसलिए क्यूंकि हम सोचते हैं कि ये कीमती है वो कीमती नहीं है यहां ऐसी कोई चीज नहीं है जो कीमती नहीं है हर चीज का अपना मूलिय है, शायद आप देखने ही पा रहे हैं। तो खुद को ऐसा मत बनाईए, आप बनाम बाकी दुनिया। मुकाबले में चले जाना अच्छा नहीं है। आप इस धर्ती पर नंबर एक बनना चाहते हैं। ये एक भयानक स्थान है, हर कोई आपके नीचे और आप उपर। क्या ये होने के लिए अच्छा स्थान है? मेरे ख्याल से ये एक बीमार स्थान है। किसी से आगे रहने की इस सोच को जाना होगा। वैसे किसी खेल या किसी चीज में मज़े के लिए आप मुकाबला करते हैं, वो अलग बात है। जीवन कोई प्रतियोगिता नहीं है, जीवन एक दौड नहीं है। अगर जीवन एक दौड है, तो आपको अंतिम बिंदू पर जल्दी पहुँच जाना चाहिए। अगर आप सोचते हैं कि जीवन एक दौड है, तो आपको आज ही अंतिम बिंदू पर होना चाहिए। मैं आपको तरीका बता सकता हूँ। आप वहां जाना चाहते हैं? नहीं। ये कोई दौड नहीं है, ये एक जबरदस्त सौभाग्य है, कि हम इनसान के रूप में पैदा हुए हैं, यानि जीवन को अनुभव करने की हमारी ख्षमता, धर्ती के किसी भी दूसरे जीव से कहीं जादा है, हमारे इनसान होने का यहीं महत्व है. हाँ, एक चींटी जैसे जीवन को अनुभव कर सकती है, एक टिड़ा जैसे अनुभव कर सकता है, या कोई दूसरा जैसे अनुभव कर सकता है, उनकी दुलना में हम ज़ादा जीवन तरीके से अनुभव कर सकते हैं, ये हमारा सौभग्य है, जीवन को अनुभव करने के आत्मसम्मान की जरूरत नहीं है। इस संस्कृती में शायद आप जानते हों कि ऐसे लोग हैं जिनके नाम इस तरह होंगे, कोई रामदास होगा, खृष्णदास होगा, ऐसे लोग। इसका मतलब है कि लोग सोच समझ कर एक घुलाम होने वाला नाम रख रहे हैं। क्योंकि एक आनंदित स्वेच्छा से बना दास एक जबरदस्त इंसान होता है। सिर्फ ऐसा इंसान जिसे किसी दूसरे ने घुलाम बनाया हो, वो अलग बात है। लेकिन स्वेच्छा से इस दुनिया में जो कुछ भी करने की जरूरत है, मैं वो करने को तयार हूँ, वो एक शांदार घुलाम है, है ना? मैं ऐसा ही हूँ? झार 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 झार